राम राम साथियों, आज आप बनाने वाला हाँ बाजरे की कुटिया राबड़ी। बाजरे की कुटिया राबड़ी के लिए अपन लेनो है साबतो बाजरो। साबुत बाजरन आपा मिक्सी में पीस लेस्या। सर्दियाँ का माइन बाजरे की राबड़ी बहुत बढ़िया लगे, खा के देखियो साथियों, एक बार बनाई ज़रूर बनायो मेरे कहने से। साथियों इसके लिए आपा बाजरे ने मिक्सी में डाल की दरदरो पीस लेस्या। ज़्यादा बारीक को नहीं पीसनो, ज़्यादा मोटो भी को नहीं पीसनो, दरदरो पीस लेनो है। देखियो साथियों, अब आपनो बाजरो दरदरो पीसे गयो है, दरदरो पीसे गयो देखो ऐसो ही पीसनो है। अब लेंगा आपा एक पतीलो, बीका मायने आपा जितनी अपन राबड़ी बनानी है उतनी आपा छाछ डाल लेस्या। अब इन आपा रख देवा गैस के ऊपर और एक माइन जैया आपा अगर आधी किलो छाछ लेनी है तो भी माइन बड़े वाला दो चम्मच या डेढ़ चम्मच डाल देंगा पीसे हुई बाजरे का। अब इन डाल देंगा, इन हिलाता रहेंगा साथ साथ में। अब इन साथ फिर इन आठ दस मिनट तक इस छाछ ने आया ही गर्म पानी गैस के ऊपर हिलाते रहना है। आज जब तक सही अच्छे तरीके में उबाल नहीं आ जावा तब तक आप इन्हें हिलाता ही रहस्या। इमा आप टेस्ट के अनुसार, स्वाद के अनुसार नमक डाल देस्या। अब देखियो साथियों, एक माइन उबाल आन के लाग गो है। अब आप इन्हें छोड़ देस्या। अब इन पाँच दस मिनट या उबलती रसी कम आंच के ऊपर, मंदी आंच के ऊपर आ उबलती रसी, ताकि आ अच्छी तरीके उबल जैसी, पक जैसी, जैसा को टेस्ट भी बहुत बढ़िया बैठ जैसी। अब देखियो साथियों, इन पाँच दस मिनट होगा ही अच्छो बड़ो अपनी राबड़ी में उबाल आ गयो है, पक चुकी है, खुशबू भी आन के लागी है। अब आप इन गरम गरम डाल की घर का सारा खिलाओ, बच्चा खिलाओ, जुकाम के लिए भी बहुत बढ़िया है। धनिया डाल के।